पपीते के विरिक्ष पर जब फल आते हैं तो उसे कपड़े से ढख दिया जाता है ऐसा इसलिए करते हैं कि खहीं उसके रंग और गंद से कीट और पक्षी आकर्शित होकर उसको खाना जाएं इसलिए यदि फल का अनंद लेना है तो उसे गुप्त रखना होगा इसी प्रकार सफल होने के लिए केवल परिश्रम ही होना ही परियाप्त नहीं है यदि लक्षे की प्राप्ति करनी है तो उस योजना को गुप्त रखना होगा जिससे आप लक्षे पाना चाहते हैं एक बात याद रखिये का योजना जितनी गुप्त होगी सफलता उतनी ही निश्चित होगी